तो नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आज हम लोग देखने वाले हैं 25 मोस्ट VVI objective Sanskrit का, जो आपके फाइनल बोर्ड एग्जाम के दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। ठीक है, तो इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के पास शेयर कर दीजिएगा जो 2024 में फाइनल बोर्ड एग्जाम मैट्रिक का देंगे। ठीक है, उन सभी के पास शेयर कर दीजिए। चलिए पहला क्वेश्चन, हम लोग आप लोग का टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। पहला क्वेश्चन है, पटना नगर की पालिका देवी कौन है? पटना नगर की पालिका देवी कौन है? तो याद रखिएगा पटन देवी, यहाँ पे बिल्कुल ही option number C right answer होगा। ठीक है, क्या होगा? पटन देवी, इसका बिल्कुल ही सही राइट आंसर होगा। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, मैथिल कवि कौन था? मैथिली कवि कौन था? भास था, ऑप्शन नंबर बी कालिदास, विद्यापति या नारायण पंडित। तो जब भी मैथिली कवि का नाम आता है तो आपको हमेशा याद रखना है विद्यापति थे। कौन थे मैथिली कवि? तो विद्यापति, यहाँ पे बिल्कुल ही सही right answer option number C हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है कि वर्तमान काल की, वर्तमान काल की संस्कृत लेखिका कौन है? वर्तमान काल की संस्कृत लेखिका कौन है? गंगा देवी, सुलभा या मिथिलेश कुमारी मिश्र या डी विजय डाका। तो यहाँ पे याद रखिएगा वर्तमान जो काल की संस्कृत लेखिका थी वो मिथिलेश कुमारी मिश्र थी। ठीक है, कौन थी? मिथिलेश कुमारी मिश्र। यहाँ पे बिल्कुल ही C option number right answer होगा। चलिएगा फोर नंबर क्वेश्चन है कि शिक्षा संबंधी कितने संस्कार है? शिक्षा जो संबंधी है कितने संस्कार है जी? दो, तीन, पाँच या छः। तो याद रखिएगा जो शिक्षा संबंधी संस्कार है वो पांच संस्कार है, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल ही सही राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए पाँच नंबर क्वेश्चन है, पुंसवन किस संस्कार के अंतर्गत आता है? पुंसवन जो है वो किस संस्कार के अंतर्गत आता है? जन्म पूर्व या गृहस्थ संस्कार के अंतर्गत या विवाह या शिक्षा। तो यहाँ पे याद रखिएगा जो पुंसवन संस्कार है वो जन्म के पूर्व संस्कार के अंतर्गत आता है, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल ही सही और राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिएगा अगला क्वेश्चन है सिक्स नंबर की कर्मवीर कौन है? तो याद रखिएगा जो कर्मवीर है वो आप लोग बताइएगा राम प्रवेश राम को है या जीतन राम या बलराम या जयराम। तो यहाँ यहाँ पे याद रखिएगा जो कर्मवीर है किसे कहा जाता है? राम प्रवेश राम ही कर्मवीर है। ठीक है, तो यहाँ पे बिल्कुल ही option number A right answer होगा। चलिए सतवां नंबर को <coughs> क्वेश्चन आप सभी लोग के सामने है कि स्वामी दयानंद का जन्म कब हुआ था? स्वामी दयानंद का जन्म कब हुआ था? तो यहाँ पे बिल्कुल ही सही राइट आंसर होगा 1824 को। ठीक है, कब हुआ था इनका जन्म? 1824 ईस्वी को, इसका बिल्कुल ही ऑप्शन नंबर सी होगा। चलिए एट नंबर क्वेश्चन है, और आप लोग हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि 25 में से कितने क्वेश्चन सही हुए। आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? स्वामी विवेकानंद, स्वामी दयानंद सरस्वती या स्वामी रामतीर्थ या स्वामी दयानंद। चलिए बताइएगा।
तो यहाँ पे याद रखिएगा जो आर्य समाज के संस्थापक थे स्वामी दयानंद सरस्वती, यहाँ पे बिल्कुल ही ऑप्शन नंबर डी होगा, ठीक है। चलिए नौ नंबर क्वेश्चन है कि कौन वंशहीन था, यानी किसका संतान नहीं था, जल्दी से बताइएगा। व्याघ्र का, दुर्जन का, सज्जन का या दानव का। तो यहाँ पे बिल्कुल ही सही और राइट व्याघ्र बाघ वंशहीन था, इसका कोई पुत्र नहीं था, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल ही सही उत्तर होगा। चलिएगा दस नंबर क्वेश्चन है, अशांति मानवता का क्या कर रही है? जो अशांति है वो मान मानवता को विनाश कर रही है, मानवता का ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल ही सही होगा, ठीक है। चलिए और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इस इस बार अगर फाड़ना है साढ़े चार सौ प्लस लाना है तो गर्दा उड़ाना है। मंगलम पाठ के रचनाकार कौन है जी? डेली इसी तरह का सेशन होता है। चलिए बताइएगा, लाइव में जुड़ना बिल्कुल भी ना भूलेंगे। तो यहाँ पे याद रखिएगा मंगलम पाठ के जो रचनाकार है वो महर्षि वेद व्यास है, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल ही सटीक होगा। चलिएगा बारह नंबर क्वेश्चन है कि अणु से छोटा कौन है? अणु से छोटा कौन है जी? आकाश है, आत्मा है, परमात्मा या संसार। तो अगर आपको बोलेगा अणु से भी छोटा कौन है तो आपको याद रखना आत्मा, ठीक है। अणु से भी छोटा ये आत्मा है हमारा, ठीक है, याद रखिएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन है कि भारत की शोभा शोभा से कौन प्रसन्न होते हैं? भारत की शोभा से कौन प्रसन्न होते हैं? ईश्वर, जंतु, दानव या मनुष्य? <clears throat> तो यहाँ पे याद रखिएगा ईश्वर की शोभा से, सॉरी, भारत की शोभा से ईश्वर प्रसन्न होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल ही सही उत्तर होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आप सभी लोग के सामने है, देवता क्या गाते हैं? चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन आप सभी लोगों के सामने है कि देवता क्या गाते हैं? गीत गाते हैं, लोरी गाते हैं, स्तुति या कुछ भी नहीं गाते हैं। तो याद रखिएगा जो देवता लोग हैं वो गीत गाते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल ही सही उत्तर होगा, ठीक है। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि विदुर नीति से संकलित पाठ का नाम क्या है? जो विदुर नीति है उससे संकलित पाठ का नाम क्या है? तो यहाँ पे याद रखिएगा नीति श्लोक, ठीक है। विदुर जो लिखे हैं नीति श्लोक के लिखे, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल ही सही उत्तर होगा। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन है, बताइएगा कि कौन सर्वश्रेष्ठ धन है? कौन है जो सर्वश्रेष्ठ धन है? धर्म है, अर्थ है, काम है या क्रोध है? तो जो सबसे अच्छा धन है वो सिर्फ और सिर्फ धर्म है, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल ही सही उत्तर होगा, ठीक है। चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन है, बताइएगा आप सभी लोग कि रघुवंश काव्य की रचना किसने किया था? जो रघुवंश काव्य था इसकी रचना याद रखिएगा कालिदास ने किया था, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे बिल्कुल ही सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह नंबर की नाचने के समान कौन दिखता है? जो नाचता है वो नाचने के समान यानी उसी तरह के कौन दिखता है जी? तो यहाँ पे याद रखिएगा पर्वत नाचने के समान दिखता है, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल ही सही उत्तर होगा।
उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि अर्जुन किसके पक्ष से युद्ध लड़ रहा था? जो अर्जुन था वह किसके पक्ष से युद्ध लड़ रहा था? तो याद रखिएगा पांडव के पक्ष से युद्ध लड़ रहा था, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल ही सही उत्तर होगा। चलिए बीस नंबर क्वेश्चन है कि ना दातव्यम ना दातव्यम यह किसने कहा था? ना दातव्यम ना दातव्यम यह किसने कहा था? तो यहाँ पे बिल्कुल ही सही उत्तर शल्य ने कहा था, ठीक है। जितने भी स्टूडेंट पढ़े हैं जी तो बिल्कुल ही ऑप्शन नंबर सी दे रहे हैं, बिल्कुल उन सभी का राइट आंसर होगा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है किसके छह अंग है? किसके छह अंग है जी? तो याद रखिए आप सभी को पता है कि <clears throat> वेद के छह अंग होते हैं, ठीक है। यहाँ पे बिल्कुल ही सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी होगा। चलिएगा बाईस नंबर क्वेश्चन है, छात्र किसका अभिवादन करते हैं? तो याद रखिएगा जो छात्र हैं वो शिक्षक का अभिवादन करते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल ही सही उत्तर होगा, ठीक है। जो छात्र है शिक्षक का अभिवादन करते हैं। तेईस नंबर क्वेश्चन है, देवव्रत किसका पुत्र था? जो देवव्रत था वो किसका पुत्र था? तो शांतनु का पुत्र था, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल ही सही उत्तर होगा। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि यश किससे प्राप्त होता है? यश किससे प्राप्त होता है? तो यहाँ पे बिल्कुल ही क्या हो जाएगा राइट आंसर जी, उत्तम कार्य, अच्छा बढ़िया काम कीजिएगा तो आपको यश प्राप्त होगा, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल ही सही उत्तर होगा। चलिए पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि पंचवटी में कितने वट वृक्षों की वृक्षों का समूह है? चलिए पंचवटी जो है, ठीक है, उसमें वट वृक्ष का समूह कितना है? तो यहाँ पे बिल्कुल ही सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी होगा। तो आप लोग 25 में से कितने क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही आंसर दिए हैं हमें कमेंट के करके जरूर बताइएगा, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरह वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। धन्यवाद।